गर railway track पर construction से repairing का काम चल रहा हो और उस पट्री पर कोई train आ जाए तो उसे कैसे रोका जाता है जब भी किसी पट्री पर कोई काम चल रहा होता है तो construction वाली जगह से 600 से 700 मीटर की दूरी पर छोटे छोटे डैनमाइट लगा दिये जाते हैं जिससे जब train उस डैनमाइट पर चलती है तो उससे आवाज निकलती है तो लोको पाइलेट समझ जाता है कि आगे repairing का काम चल रहा है और वो तुरण train में ब्रेक लगा देता है जिससे कोई बेड़ी दुरगटना नहीं होती है और दिन में red light सही से दिखती नहीं है इसलिए इ वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए